King of Romance कहे जाने वाले शारुक खान की फैमिली को कौन नहीं जानता। चोटे बड़े सभी उनके दो बेटे अबराम आरिन खान, उनकी बेटी सुहान और वाइफ गौरी खान को जानते हैं, काफी पॉपलर हैं। लेकिन किंखान की लाइफ में एक और शक्स हैं, जिस पर वो अपनी जान चड़कते हैं, वो उनके बेहत करीब हैं, और वो कोई और नहीं बल्कि उनकी बेहन शेहनाज हैं, जिनके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं, क्योंकि वो लाइम लाइट से दूर रहती हैं। तो चलिए आज हम आपको किंखान नहीं, बल्कि उनकी बेहन के बारे में कुछ इंटरस्टिंग बाते बताते हैं, जिसके बारे में शायद ही आप लोग जानते होंगे। शेहनास के गालों पर भी डिम्पल पड़ते हैं, एक सुपरस्टार की बेहन होने के बावजूद वो काफी सिंपल लाइफ जीती हैं, वो बॉलोवड के चकाचौन से दूर रहना ही पसंद करती हैं। जीवन आसान नहीं रहा। उनकी जिंदगी में कई दर्दनाब किस्स रहे हैं। जानकारी के मताबिक शेहनास पढ़ाई में काफी होश्यार थी, लेकिन पिता के निधन के बाद उनकी जिंदगी एकदम ही बदल गए। उन पर मानसिक तनाव का इतना बुरा सरपड़ा कि वो लोगों से ना सिर्फ मिलने से कतराने लगी, बलके एक नॉर्मल लाइव भी नहीं चीपा रहीं थी। रिपोर्ट्स की माने तो शारुख खान के पिता के निधन के दस साल बात उनकी मा का डाइबिटीज के कारण निधन हो गया और वो दुनिया को अलविदा कह गए। और इससे शहनास की हालत और बिगड़ गए। में इसका खुलासा खुद शारुख ने किया था। रिपोर्टेडली उन्होंने बताया था कि शहनास मानसिक तनाव का भी शिकार हो चुकी है। उन्होंने बहुत बुरा वक्त देखा है जब मेरे पिता का निधन हुआ था तब शहनास को सदमा लग गया था। पिता का शारुख खान को अपनी बहन में मा की जलक दिखती है और इसी वजह से अपनी बहन से काफी करीब है। रिपोर्टेडली शहनास ने शादी नहीं की है और अपने भाई शारुख के साथ ही मन्नत में रहती है। वेल तु ये थी केंखान की बहन शहनास के बारे में कुछ इंटरस्टिंग बातें। आप क्या कहना जाहेंगे इस पर नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी ही ख़बरों को जानने के लिए देखते रहें बॉलवड नाव।